मैं स्लामुदिन खार और आप देख रहे हैं प्रहाट टैम्स आपको बता देश समय मौजूद है मुम्रा के खड़ी मशीन डोट पर जिस तरह से पुलिस द्वारा कारवाई की गई थी खड़ी मशीन डोट इलाके से तीन ट्रक्स पैडलोर को ग्रफतार किया गया था लेकिन आज जो है विरोधी पक्षनेता अश्रफ सानू पठान खड़ी मशीन रोट का जो इलाका आपको बता देए यहां पर मनपा से जो है यहां पर कारवाई कराई गई है जो इस्ट्रेक्चर है यहां पर ठाने महानगर पालिका ने जैसी भी लगा कर तोड़ दिया है दर असल यहां के जो रहने वाले लोग है उन लोगों की इस तरह के तमाम शिकायते थी कि जो इस्ट्रेक्चर यहां पर बनाए गया था इसमें मुर्गी बकरिया पालते थे यहां के कुछ लोग और यही पर रात के समय में इन इस्ट्रेक्चरों में जो है कुछ नशा करने वाले ल लोगों को जाना पड़ता था और यह जो इस ट्रेक्चर यहां पर बना था इसमें नशा करने वाले लोग अक्तर बैठा करते थे जिसके वजह से महिलाएं लड़कियां या पुरुस को आने जाने में काफी तकलीफों का सामना करना पड़ता था जिसे मोबाइल शिनोती की घ घटना हो गई या और मार पीट की घटना हो गई वार की घटना हो गई इस तरह के वारदात यहां पर हमेशा सामने सामने आया करते थे लेकिन पिछले दिनों जो दो से तीन दिन गुजड़ा है यहां पर मुम्बरा पुलिस ने बड़ी कारवाई की और तीन ड्रस पैडलर सागर सालों के और पुलिस की भारी बंदोबस की टीम यहां पर लगाई गई है जरसल विरोधी पक्षनेता असरफ सानु पठान का कहना है कि जिस तरह से यहां पर अतिक्रमड जो किया गया था लोग यहां पर बकरी मुर्गी जो पालते थे यहां पर यह ठाने महां नगरपा बादशी तोड़ेगी और यह रास्ता आप देख रहे हैं इस रास्ते को जो है चोड़ा किया जाएगा और विरोधी पक्षनेता असरफ शानु पठान ने बताया है कि इस रास्ते को काफी चोड़ा कर दिया जाएगा जिसकी वज़े से यहां पर इस तरह के इस नेक्शर जो है दुबारा ना बन पाए इसलिए जो है यहां पर यह कारवाई आज की जा रही है और यहां पर जो अस्थानिये लोगों ने शिकायत की थी उनसे भी हमने बादचीत की है और विरोधी पक्षनेता अश्रफ सानु पठान ने भी इसके उपर क्या कुछ जानकारी दी है आपको सुनाते हैं इसकी कंप्लेंट वगेरा आपने लेटर दे रहे हो क्या मांगनी थी आपकी यह कारवाई जो करवाए आपने की कैसा है वाले लोग का बहुत अब्जेक्शन था इस सब चीजों को लेकर के यहां आने जाने वाले लोगों का भी अब्जेक्शन था कि य अब्जेक्ति कर आज हर जगा पे जो कहीं नगई मुम्राकोसा के अंदर अलग अलग जगाओं पे नशे की पुलिस कारवाई कर रही है उनकैं आदेश पर और पुलिस ऑच्छा का काम कर यह महापालीक्त अच्छा काम कर इंदर्गाल अच्छा काम करें और समाच चीम्श क की बहुत थकरार थी कि जहां पर अलग अलग जगाओं पर बाइपास पर जब करवाई की जारी नशे पर के जो अड़े जहां पर लोग बढ़ते तो कहीं नगे दूसरी जगह रहे हैं इसी नगव पर भीमनगर वाले आसाद नगर वाले मेमन कॉलनी वाले यह पूरे परिसर क ठnd बेख नशे वाला पकड़ा जा रहा है कब उससे वारा हो रहा तो यह वार हो रहा है लडाई हो प्रूरा तो आइसे लोगों को शहर के अंदर बताश नहीं किया जगा हम जहां पर लोग बसती है जहां आपाद यह वहां तो हर्किस यह सब नहीं चले मकान नहीं थे यहां पर बकरों का बता के यहां पर स्ट्रक्शर बाने गए तब पत्रे के पत्रे के वहां पर काउंटर रखे गए इसा सेम वैसा दिखा दिखेंए पहले भी कारवाई हुई थी उपर हुई लेकिन जब भीम नगर आजाद नगर और यह मॉन्टम लिग यह पूरी परिसर के लोग कंटीनू में पस सुबह आके तक्रार किये के हमें कायम अगर यहां से आटाना है तो सबसे बहतर है यह कारवाई नहीं करना है कारवाई करके कल से यहां पर रस्ता बनने का कम शूर हो जो कंप्लेंड आप लोग ने शानू भाई को किये थे और वो तुलबा के सब करवा रहे आप लोग के लिए तो आप लोग को खित्ती खुशी और आप कितना परेशान थे इदर चर्सियों से और यह जो अड़े बने थे बखरा पालने के नाम पे सब चर्सी लोग बैटते अच्छा काम अच्छा काम कर दिया है लोगों को आने जाने में दिकत नहीं होगी परशाइद नहीं होगी एक डर था है कि लोग आते हैं भो सकता किसी के मुबाइल चिनने कोई को सकता किसे कोई पैसा चिनने मरविला माशालला माई शानु भाई क्यों मैं मुबारबात पेश करता हूं इन्होंने बहुत बड़ा काम किया है चर्सियों कानमक यहां से हटा दिया है कम जिसकम अब कोई रात में एक बज़े दो बज़ आएगा तो बेखाफ आएगा बस यह हमारी कानमक है